आज हम जिस प्लांट के बारे में बात करेंगे, काफ़ी फेमस प्लांट है। हर नर्सरी में आपको आसानी से मिल जाता है और ज़्यादातर घरों में भी आपको ये देखने को मिल सकता है। इंग्लिश में इस प्लांट को इंडियन बॉरेज और मैक्सिकन मिंट भी कहा जाता है। अनगिनत गुणों से भरपूर ये प्लांट है जिसके बारे में हम आज बात करेंगे। लेकिन वीडियो को शुरू करने से पहले आप सबसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हो, जब फर्स्ट टाइम विज़िट कर रहे हो, तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल बटन को भी ज़रूर प्रेस कर दें ताकि आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले हम आप तक पहुंचा सकें। अगर और अगर वीडियो आपको अच्छा लगता है तो इसे लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। बात करते हैं अजवाइन के प्लांट की। ये वो अजवाइन नहीं है लेकिन जो हमारे किचन के मसालों में यूज़ होती है, जिसे हम कैरम सीड भी कहते हैं। कैरम सीड और इंडियन बॉरेज दोनों ही अलग हैं। इस प्लांट को हम अजवाइन इसलिए कह देते हैं क्योंकि इसकी लीव्स हैं उसमें अजवाइन की खुशबू आती है। अगर तो हम इसकी लीव्स को तोड़ते हैं तब तो आएगी ही, लेकिन अगर आप ज़रा सा भी टच भी हो जाएंगे ना इस प्लांट से, तब भी इसमें से आपके हाथों में जो इसकी खुशबू है वो आने लग जाती है। अजवाइन जो है एक गर्मी का प्लांट है, सर्दियों में इसकी ग्रोथ रुक जाती है, ये थोड़ा डोरमेंट हो जाता है, लेकिन गर्मियों में इसकी ग्रोथ बहुत अच्छी होती है। कटिंग से इजीली ग्रो हो जाने वाला प्लांट है। ज़मीन में, गमले में या फिर हैंगिंग बास्केट में भी आप इसे लगा सकते हैं, जो कि देखने में काफ़ी अच्छा लगता है। वेलवेट जैसे दिखने वाली लीव्स इसकी जो कि काफ़ी सुंदर लगती हैं और इसके बहुत सारी खूबियाँ भी हैं। सो हर घर में ये प्लांट होना ही चाहिए, नहीं तो ऐसे डेकोरेटिव प्लांट भी आप इसे अपने गार्डन में ज़रूर ऐड कर सकते हैं। छोटी से छोटी कटिंग इसकी दो तीन इंच की भी आसानी से अगर आपको कहीं मिल जाती है तो ये आसानी से लग जाती है। अगर आपके आसपास आपको कहीं से दिख जाए तो ले आए, नहीं तो नर्सरी में अगर आप लेना चाहें ये प्लांट तो चालीस पचास रुपए में आपको आसानी से मिल जाता है। पानी की भी ज़्यादा ज़रूरत नहीं होती है इस प्लांट को, क्योंकि इसकी जो लीव्स है ना वो गुदगुदी और थिक होने की वजह से अपने अंदर कई सारा पानी होल्ड रखती हैं, ताकि अगर हम कुछ दिन तक पानी ना भी दे सके इस प्लांट को तब भी ये चलता रहता है। आयुर्वेद में भी देखा जाए तो इस प्लांट का बहुत महत्व है और कई तरह की दवाइयों को बनाने के लिए इसकी जो लीव्स है और स्टेम है उसका यूज़ किया जाता है। ऑर्गेनो भी इसी अजवाइन के प्लांट से तैयार किया जाता है। ऑर्गेनो जो हम पिज़्ज़ा पास्ता में अक्सर खाते हैं, बहुत ही बढ़िया एक इटालियन हर्ब होता है और बच्चों को बेहद ही पसंद आता है। इसी प्लांट से ये तैयार किया जाता है। इसके अलावा इसकी मेडिसिनल वैल्यू भी काफ़ी ज़्यादा है, मीन्स के अनगिनत वैल्यू इस प्लांट की है, आप कह सकते हैं। खांसी, जुकाम, हेडेक, इंडाइजेशन, पेट दर्द हो, इसकी पत्तियों को उबालकर पानी में पीने से राहत मिलती है। सर्दियों में अगर आपको सर्दी जुकाम हो जाता है खासकर, तो आप क्या कर रहे हैं कि इसकी जो लीव्स में अरोमा होता है ना, उसे सूंघने से भी आपको काफ़ी रिलीफ मिलेगा। इसके अलावा अगर आपको गैस प्रॉब्लम है या फिर किसी को घुटनों में दर्द है तो सुबह उठ के खाली पेट इसकी एक दो लीव्स चबाने से भी राहत मिलती है।
खाने की बात की जाए तो इसके बहुत ज़्यादा यूज़ किया जाता है खाने में। लोग इसके पकौड़े बनाते हैं, चाय में डालते हैं इसकी लीव्स को, सब्जियों के तड़के में यूज़ किया जाता है, कढ़ी बनाने में भी यूज़ होता है। और मीन्स कि आप ये किसी भी चीज़ में जिसमें आपको अजवाइन का फ्लेवर पसंद है ना, तो इसे डाल सकते हैं। बात करें फर्टिलाइज़र की तो बिना फर्टिलाइज़ किए बिना भी ये प्लांट जो बहुत अच्छे से ग्रोथ होती है इसकी, लेकिन फिर भी अगर आप इसे देना ही चाहते हैं फर्टिलाइज़र तो आप ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़ करें इसे। केमिकल फर्टिलाइज़र से हमेशा दूर रखें। Cow dung, vermi compost, banana peel, leaf compost जैसे ही कंपोस्ट हो जो आप इसे दे सकते हैं। तो पोटी मिक्स की बात की जाए तो वेल ड्रेन ही तैयार करें इसके लिए मिट्टी जिसमें आप इसे लगाना चाहें, जिसमें कि आप एक पार्ट गार्डन सॉइल, एक पार्ट जो है सैंड और एक पार्ट जो है काउ डंग कंपोस्ट ले सकते हैं। तो बड़ा ही इजी टू ग्रो प्लांट है और इसके काफ़ी सारे गुण हैं, इसलिए अपने घर में से अपने गार्डन में ज़रूर से ऐड करें। तो चलिए इसी के साथ इस वीडियो का यहीं पे एंड करते हैं। होप के वीडियो आपको अच्छा लगा हो। Thanks for watching. See you in the next video with a new plant. Till then take care, bye bye, be happy.